हाँ दोस्तों, Sanat Thakur. दोस्तों, आप सभी चाहते हो कि you know business में आगे जाएं और ये भी जानते हो कि Competition आजकल बहुत ज़्यादा है, बट आप कॉम्पिटिटर को या उससे आगे कैसे निकल जाएं। अभी दो तरीका, एक तो उसको बुरा बोल के उसका नाम खराब के आगे जाएं, बट वो वो ज़्यादातर लोग करते हैं, बट वो बिल्कुल गलत तरीका है। वैसे आप आगे जा ही नहीं सकते हो। एक ही तरीका है कि आप अपने आप को ही एक्सेल करके परफॉर्म करके उससे आगे जा सकते हो। तो ये पूरा business जो चलता है ये मोमेंटम पे चलता है, ये याद रखना। आप एकदम स्लो आ रहे हो, ऐसे कर रहे हो, वही है, तो आप देखो तीन साल, पाँच साल, दस साल से वहीं पे अटके हुए हो। आपको कोई नया करना है तो एक बार नई फोर्स, नई एनर्जी के साथ पूरा रीबर्थ जैसे होता है ना business का, वैसे डालना पड़ेगा, ठीक है। तो कॉम्पिटिटर को बीट करने का सिंपल तरीका बताऊं, आप आप सीधा देखो कि वो ऑफिस कितने बजे खोलता है। मान लो दस बजे खोलता है, आप उससे पौने दस बजे खोलना चालू कर दो। वो बंद कितना बजे करता है, आठ बजे करता है, आप सवा आठ बजे करो। मतलब उससे पहले आना, उससे बाद जाना, भले वो पाँच मिनट हो, समझ गए। दूसरा तरीका, इससे क्या होगा, ऑटोमेटिक आपका business बढ़ने वाला है। दूसरा, वो देखो जानबूझ के, अभी समझो मेरा कॉम्पिटिटर है कोई एक्स वाई जेड property, तो मैं गूगल पे डालूँ एक्स वाई जेड property या 99 एकड़ पे डालूँ, तो क्या आता है उसके बारे में आप देखो। तो अगर वहाँ पे देखो उसने क्या क्या लिस्टिंग की है, जो जो फ्लैट के बारे में डाला है, आप वो सारा समझो कि वो कर क्या रहा है। अगर वो आप जान गए ना तो आपके लिए काम आसान हो जाता है। तो क्या करना है, कभी-कभी उसका ना चेक कर लेना है। अब जो भी वो डाल रहा है, अगर वो आगे जा रहा है तो, अगर पीछे है तो आप उसका नहीं कॉपी मारोगे ना डेफिनेटली। आप देखोगे गलतियां क्या कर रहा है, किस बारे में बात कर रहा है, कौन से फ्लैट ज़्यादा है, इसका फोकस कहाँ है, समझ रहे हो। या जो भी आसपास के हैं उनका कभी-कभी चेक कर लो कि क्या तरीका रहता है। जो अच्छा है, सबसे बेस्ट है, उसको कॉपी मारो और अपनी भी क्रिएटिविटी वहाँ पे लगा दो। तो ये तरीका है। तीसरा तरीका है कि सर्विस ही एक चीज़ है जिससे आप लॉन्ग टर्म में आगे जाओगे। आप कस्टमर को कितना हैप्पी करते हो वो बहुत बड़ा तरीका है। तो आप जी जान से उनके लिए काम करो। एक बार आपके पास आए वो दुनिया में कभी जाना ही नहीं चाहिए। बोलते हैं कि अगर एक बार आपसे उसने property ली और दोबारा आपके पास नहीं आया है तो आपने उसको सेल किया। सर्विस देना होता है कि उसके बाद उसको जब भी कोई ज़रूरत पड़े वो आपके पास आए। वो चेक करो कि आपके क्लाइंट आपके पास हैं क्या, लॉयल हैं आपको, आपसे लेने के बावजूद भी किराए पे अगर वो दूसरे को दे रहा है फ्लैट, उससे तो कोई you know ख़राब बात ही नहीं है, बिल्कुल ही वो नाखुश है आपके काम से। घर मैंने बेचा और किराए पे दूसरे ब्रोकर ने चढ़ा दिया, सोचो क्या है ये, तो फिर तो समझो बहुत बुरा हाल है। उसकी मजबूरी थी इसलिए उसने ले लिया, यही होता है। अगर रिपीट business नहीं दे रहा है तो समझो आप सही काम नहीं कर रहे हो। तो वो एक चीज़ का ध्यान रखो। चौथी चीज़, Competition है, ब्रोकरेज को लेके फाइट मत करो। आजकल टाइम ऐसा है, क्वांटिटी के पीछे जाओ। एक से ही मैं पूरा दो परसेंट ही लूँगा, नहीं तो नहीं करूँगा, नहीं तो जो है ये सब, ये नहीं चलता। हेलो, इसमें थोड़ा सा you know flexible रहना पड़ता है, पर ऐसे नहीं कि आपने एकदम से ही कुछ भी कम लेना एकदम you know घोड़ा घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या। तो आपको पर फ्लेक्सिबल रखना है। ये ये Competition में बहुत ज़रूरी है। दुनिया क्या चाहती है आप समझो मेरे को। कोई भी business कोई भी हो, होटल है, क्या करेंगे आप, उसको सस्ती चीज़ चाहिए, अच्छी you know test चाहिए, साफ सफाई चाहिए, क्लियर। कोई भी business लोगे क्या चाहिए। अमेजॉन ने क्या किया, सस्ता बेचा बस, hassle free, money back guarantee के साथ घर पे ला के देता हूँ। ये ये जो एनालॉजी है ना, इसको समझो आप। एक दुकान का ये सबसे बड़ा स्क्रिप्ट है। अगर आपको मैं वही सामान उससे कम दाम में आपके घर पे ला के देता हूँ, वो भी मनी बैक गारंटी के साथ, तो क्या आप मेरी सर्विस लेना चाहोगे? दुनिया का हर आदमी क्या बोलेगा, यस। क्या सस्ते में घर पे लाके मनी बैक गारंटी, सेम चीज आपको उस you know best. मैं बोलता हूँ कि सब जो भी आप चेक कर लो, उससे सस्ते में आपको मैं property दिलाऊंगा। हमेशा उसके फायदे की बात किया, भले सौ रुपये पर स्क्वायर फीट कम करूं, आप चेक कर लो, आप डायरेक्ट जाओ, इससे पूछो, ये करो, मैं करके दूंगा। तो वैसा मैंने अपने आप को एक्सपर्ट भी बनाया नेगोशिएशन में, ठीक है। उसके बाद एकदम अभी साफ सफाई तो हम क्या करेंगे ना real estate में, होटल में की बात की थी मैंने, बट एकदम smooth paper work, hassle free. वो बोलना रहता है कि क्योंकि वो डरते हैं पेपर वर्क में कहीं गलती ना हो जाए, कहीं फ्रॉड ना हो जाए, ये वो, वो उसको अश्योर करो। मतलब ऐसा नहीं रहता कि वो तो अंडरस्टूड है यार, वो आ रहा है मेरे पास, मैं तो क्या हूँ, ऐसा नहीं, बताना पड़ता है सर आपको हमारे तरफ ये बात की गारंटी रहेगी कि हम डबल खुद, जैसे मैं टेनेंट दे रहा हूँ तो मैं उसको बोलता हूँ, हम खुद उसको इंटरव्यू लेते हैं, उसका सब क्रॉस चेक करते हैं, प्रीवियस ओनर से बात करते हैं, पूरा सब स्कैन करके फिर देते हैं सर। तो उसको अच्छा लगा ना। साथ में महीने में सरप्राइज, दो महीने में एक बार चेक करते हैं कि भाई वही है, दो की जगह चार तो नहीं रहे, कोई गलत एक्टिविटी नहीं हो रही है। वो बाहर रहता तो वो चाहता है कि कोई इन चीज़ों का ध्यान दे। बाद में भी अगर कोई आपको दर, तो वो सर्विस फ्री ऑफ कॉस्ट, चाहे वो लाइट बिल भरना है, property टैक्स भरना है, या कोई रिपेयर वर्क आ गया, वो भी आपको हम करके देंगे, कॉम्प्लीमेंट्री रहेगा हमारे तरफ से। तो पूरा हम एक you know package दे रहे हैं, तो वो उसको बताना पड़ता है ये चीज़ें। उससे वो बोलेगा अरे यार दूसरों से डिफरेंस क्यों है ये बंदा, समझ रहे हो। आप टेस्टिमनी दे सकते हो कि you know कहाँ कहाँ आपने काम किया है उसके बारे में थोड़ा सा बताओ, तो उसको क्लियर हो जाता है कि मैंने यहाँ पे कितने काम किए। जिस जिस सोसाइटी में मैं बोलता हूँ कोई भी जाओ, दूसरा फ्लैट है तो मैंने काम किया, आप जाओ और चेक कर लो। गलत करता तो दस साल तक यहाँ बैठ के और एटी परसेंट नहीं काम करता, बस ये शब्द ही काफ़ी है उसके लिए। बोलता नहीं नहीं सुना है आपके बारे में, मालूम है, तो बस उस पर फिर होता ही नहीं। और वो बोलता बस फिर आपके पास आ गया, कोई ज़रूरत ही नहीं किसी के पास जाने की।
आपका जो रहन सहन है, उठना बैठना है, वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। सिंपल क्या है, कॉम्पिटिटर है ना, Competition कर रहे हो, जो बाजू वाला ब्रोकर पहनता है कपड़े उससे थोड़े बेहतर आपके होने चाहिए बस। हर चीज़ में थोड़े बेहतर, मैं एकदम डबल नहीं करता कि उसके पास टू व्हीलर है तो आप मर्सिडीज से आओ, जिस जो है उससे बेहतर। आप देखो ये थोड़ा थोड़ा जो है ना, बाद में बहुत एक एक परसेंट हर चीज़ में बढ़ेंगे, लेकिन टोटली आप देखोगे पचास परसेंट उससे बढ़े हुए हैं। बातचीत में आप वन परसेंट उससे बेहतर बनो, कपड़े पहनने में, you know communication skill में, नेगोशिएशन में, टाइमिंग में, लिस्टिंग की क्वालिटी में, सर्विस देने में, प्रॉम्प्ट सर्विस देने में, इमिडिएटली जो भी होता है, अकाउंटेबिलिटी में, accountability to your word, time and money, वो चेक करता है। तो हर चीज़ में आप बने तो ये कितनी चीज़ें मैंने बता दी, तो इतने परसेंट आप उससे आगे बढ़ गए, समझ गए? एक एक परसेंट उनसे बड़ा बनना है। तो देखो आपका business कैसे आएगा और कोई कॉम्पिटिटर रहेगा ही नहीं आपके सामने। वो खुद, मैं हमेशा बहुत पसंद करता हूँ कि Competition होना चाहिए, तभी आपको आपका you know पता लगेगा कि भाई मेरी क्या है हस्ती। क्योंकि बिना Competition के तो अंधों में काना राजा घूम रहा हूँ, मैं ही अकेला जंगल का शेर हूँ। जब और आते हैं प्लेयर और दो दुकानें खुल जाती हैं, तब पता लगता है कि आपके अंदर कितना कैलिबर है, आप किस मिट्टी के बने हुए हो। तो मैं तो अच्छा है क्योंकि उसके कारण मैं और इम्प्रूव करूँगा ना। बोलते हैं निंदक न्यारे रखिए। अगर वहाँ पे ज़्यादा लोग जा रहे हैं, मेरे को दिखाई दे रहा है, मैं बोलूँगा क्या कमी रह गई है देखो और सुधार करो। मेरे पास क्यों नहीं आते, क्या मैं मार्केटिंग में कहीं कम पड़ रहा हूँ, क्या मैंने कुछ ख़राब लोगों के साथ किया था, किसी का पैसा वैसे ऐसे खिलवाड़ किया था जिसके कारण नेगेटिविटी फैल गई है और वो मार्केट में, अब मैं वो अपनी छवि को कैसे सुधारूं। सब जगह काम करना पड़ेगा। हो सकता है इमीडिएटली आपको रिजल्ट ना दिखे, लेकिन तीन महीने बाद आपको समझ में आने लगेगा जो आप काम कर रहे हो अब फ़र्क पड़ा है, अब फ़र्क पड़ा है, समझ गए? यही कुछ चीज़ें हैं जिसको आप करोगे, है सिंपल लेकिन इजी नहीं है। मतलब लोग करते नहीं है, जानते सब है कि यही करना पड़ेगा, उससे आधा घंटा पहले आना जाना, उससे अच्छा करना। तो आप जो जानते हो उसको अप्लाई करो, अप्लाइड knowledge is power. दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें और कुछ जानना चाहते हैं तो आप लिखें। हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care, thank you.